हज़रत सामीन, ये वो गांव जो हर गांव एक मरतबा तबाह hua hai, doob gaya hai. ये गांव do मरतबा तबाह hua hai, kyunki pehle jo आ, ये आ, बरसात aur baarish ne usko bhasm kar diya, poora मना गांव ख़त्म ho gaya aur magar kuch asar the. Uske baad doosra jab selab aaya to usko selab uske upar chala gaya. Jo bhi asar the wo selab ne ख़त्म karke poore gaon ke upar 4 foot pani ka उधर pani रह gaya. Aur बाकी जो है इसका जो ये ट्रांसफार्मर जो आप देख रहे हो ये बच गया, बाकी सारे गांव के कुछ भी निशानात सारे ख़त्म हो गए मेरे दोस्त। और ये गांव मोहम्मद QASIM BURDI है और ये गांव jafarabad के जो है UC है, ये UC नंबर 7 है, Sehwan तालुके का है। और इसके बाद ये क्योंकि ये मेन रोड से थोड़ा सा दूर है इसलिए इनके पास इमदादी टीमें भी नहीं आई। जब ये पूरा गांव ख़त्म हो गया तो किसको पता था ये इधर कोई गांव भी था या क्या। अब ये कुछ दोस्तों ने, कुछ हमारे government के तरफ से भी आ, कुछ मिले हैं, आ, ये आ, तंबू वगैरह, उसको अभी नए तरीके से इस गांव को आ, बना रहे हैं। और ये देखो, ये उन्होंने अपने मदद के साथ कुछ ये बनाई हैं, पर्दे भी लगाए हैं और उसमें जो है काफ़ी ये घर हैं। और उसके बाद कुछ अपने हाथ से उन्होंने बनाए हैं, आई कुछ तंबू हैं, तंबुओं की भी इधर ज़रूरत है। और बिल्कुल जो है ये अंदरूनी हिस्सा है इस गांव का। और ये तंबू भी हमें कुछ government दिए हैं, कुछ हमारे आ, इस जो तंजीमें हैं, सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन हैं, उन्होंने भी हमारी मदद की है। और अभी भी उनके पास जो है काफ़ी बीमारियां हैं और तंबुओं की ज़रूरत है, क्योंकि इन्होंने अपने हाथ से बनाए हैं, ये अपने हाथ से बने हुए घर इसमें बनाए हैं। और कुछ तंबू भी हैं, मगर तंबुओं की भी ज़रूरत है। और मच्छरदानी जो है उनकी सख्त ज़रूरत है, क्योंकि मरे जा रहे हैं, काफ़ी लोगों को बीमार कर दिया है और इनको है दवाइयों की भी ज़रूरत है। और ये देखो, इन्होंने सारे अपने तरीके से ये घर बनाए हैं अपने हाथ से भी। और उनके बाद इनको जो है राशन भी कम मिला है, क्योंकि ये साइड से है, जिसको पता पड़ता है तो आते हैं, वरना ये नहीं मिलता है। तो उसके लिए ये उसकी बैठक थी, मस्जिद भी चली गई और दो मुर्गी खाने थे वो भी ख़त्म हो गए। और ये ओताक है जो बैठक है हमारा, ये भी ख़त्म हो गया। और बाकी जो मैं आपको ये बताऊं कि ये बरसात और बरसात ने तो तबाही कर दी, इसको पूरा ख़त्म कर दिया। मैंने पहले भी आपको बताया, उसके बाद बरसात के बाद फिर जो पानी आया तो उनके निशानात भी ख़त्म हो गए। और ये जो आपको मैंने दिखाया ट्रांसफार्मर बिजली का बच गया था, ये अलम पाक जो था, ये निशानियाँ देखने में आ रहे थे। कोई भी किश्ती पे आते थे तो उसमें ये अलम पाक बच गया और बाकी जो भी चीज़ें हैं सारे ख़त्म हो गए। तो हम अपने दोस्त जो भी हैं मुखैर हज़रात को भी अर्ज़ करते हैं कि मोहम्मद QASIM BURDI goth जो दो मरतबा ये तबाह हुआ है, इसकी थोड़ी मदद के लिए हम दोस्तों को और मुखैर हज़रात को, गवर्नमेंट को भी हम अपील करते हैं कि इस के नए सिर जो तमीर हो जाए, ताकि इस गांव में भी आदमी सही तरीके से ज़िंदगी बसर कर रहे हैं।
इसमें ये मस्जिद भी थी। इस मस्जिद का ये हाल है कि इसके पंखे पंखे, ये उसका दरवाजे वगैरह, ये उसका प्लाट है। ये इस ये भी बरसात में ही मना मस्जिद शहीद हो गई थी। उसके बाद जो बरसात आई तो मैंने आपको बताया कि बरसात के बाद पूरे निशानात के ऊपर पानी जो है, अभी तक भी थोड़ा पानी देखो है, मगर इनके ऊपर 4 फुट से भी ज़्यादा ऊपर पानी चला गया था और ये मस्जिद भी शहीद हो गई थी। इसके लिए भी हम मुखैर हज़रात को अर्ज़ करते हैं कि मस्जिद के तामीर के लिए भी इस गांव की थोड़ी मदद की जाए तो बड़ी मेहरबानी होगी।
बिस्मिल्लाह, यही बात थी। अस्सलाम वालेकुम।